Delhi Capitals ने IPL दो हज़ार चौबीस में जोरदार वापसी की है और टीम प्लेऑफ की रेस में मजबूती से बनी हुई है। टीम को अब अपने आखिरी दो मैच खेलने हैं और इन दो मैचों में जीत के साथ उसको प्लेऑफ में जगह मिल सकती है। दिल्ली की टीम का अगला मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से है, लेकिन इस मैच से ठीक पहले दिल्ली को एक जोरदार झटका लगा है। टीम के कप्तान Rishabh Pant पर BCCI ने एक मैच का बैन लगा दिया है। इसके चलते पंत अब बेंगलुरु के खिलाफ होने वाला मुकाबला नहीं खेल पाएंगे। रविवार बारह मई को बेंगलुरु और दिल्ली के बीच एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में मुकाबला खेला जाना है, लेकिन इससे एक दिन पहले ही दिल्ली को यह बुरी खबर मिली है। आईपीएल की ओर से एक प्रेस रिलीज में बताया गया कि दिल्ली के कप्तान पंत को टीम के धीमे ओवर रेट के कारण यह सजा मिली है, यानी स्लो ओवर रेट के कारण। दिल्ली की टीम ने इस सीजन में तीसरी बार यह गलती की है। नियमों के मुताबिक पहली और दूसरी बार ऐसी गलती करने पर कप्तान और टीम को सिर्फ फाइन भरना पड़ता है, लेकिन तीसरी बार भी इसे दोहराने के बाद सीधा कप्तान पर बैन लगता है। मैच रेफरी ने पंत को यह सजा राजस्थान के खिलाफ मैच में स्लो ओवर रेट के कारण दी है। प्रेस रिलीज में बताया गया कि दिल्ली ने इस फैसले के खिलाफ अपील भी की थी, लेकिन बाद में BCCI के लोकपाल ने इस पर एक वर्चुअल सुनवाई की। यहां से भी दिल्ली और पंत को राहत नहीं मिल पाई, क्योंकि लोकपाल ने मैच रेफरी के फैसले को सही पाया और इसे बरकरार रखा। इस तरह पंत पर एक मैच के सस्पेंशन के अलावा तीस लाख रुपए का जुर्माना भी लगा है। सिर्फ पंत ही नहीं बल्कि प्लेइंग इलेवन का हिस्सा रहे बाकी खिलाड़ियों और इंपैक्ट प्लेयर को भी बारह लाख या फिर मैच के पचास फीसदी यानी कि पचास परसेंट हिस्सा जुर्माना के तौर पर देना पड़ेगा। Rishabh Pant ने इस सीजन में अभी तक बारह पारियों में इकतालीस की औसत और एक सौ छप्पन के स्ट्राइक रेट से चार सौ तेरह रन बनाए हैं, जो दिल्ली के लिए फिलहाल सबसे ज्यादा हैं। एक्सीडेंट के करीब सवा साल बाद Cricket एक्शन में लौटे पंत ने इस सीजन में तीन हाफ सेंचुरियां भी लगाई हैं और लगातार वो रन बना ही रहे हैं। ऐसे में पंत की कमी दिल्ली को बहुत ज्यादा खलने वाली है। न सिर्फ वो दमदार बैटिंग कर रहे हैं बल्कि उनकी विकेट कीपिंग भी बेहतरीन रही है और कप्तानी में भी पहले से वो काफी अच्छे दिखाई पड़ रहे हैं।